दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप अपने iPhone में स्क्रीन लॉक लगाना चाहते हैं तो वो कैसे लगाएंगे। ओके, इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप अपने iPhone में सेटिंग्स ऐप ढूंढ लीजिए कहां पर है और उसको ओपन कर लीजिए। सेटिंग्स ऐप ओपन करने के बाद आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। नीचे की ओर स्क्रॉल करते ही आपको एक ऑप्शन दिखाएगा फेस आईडी एंड पासकोड का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही नया इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है तो आपको एक ऑप्शन दिखाएगा टर्न पासकोड ऑन का, आप इस पर क्लिक करिए। इस पे क्लिक करते ही आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। तो यहाँ पे सिक्स डिजिट लगी हुई है, ठीक है। अगर आपको पासकोड ऑप्शन मतलब चेंज करना है टाइप किया फोर डिजिट लगाएं या फिर वो सब, तो फिर आप यहाँ पे पासकोड ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे, आपको दिखा देगा custom alpha numeric code, okay, मतलब नंबर और अल्फाबेट्स मिला करके आप लगाना चाहते हैं, या फिर कस्टम न्यूमेरिक कोड या फिर four digit code numeric code, okay. तो जो भी आपको लगाना है आप उस पर क्लिक करेंगे। अगर फोर डिजिट लगाना है तो इस पर क्लिक करेंगे जैसे फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आपको जो भी पासवर्ड सेट करना है वो यहाँ पर इस टाइप से आप डाल देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर अगर इस टाइप से दिखा रहा है this passcode can be easily guessed, तो आप थोड़ा सा टफ पासकोड सेलेक्ट कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं, क्योंकि उसको लग रहा है कि ये ईजी है तो ईजिली गेस किया जा सकता है। तो अगर आपको चेंज करना है तो चेंज पासकोड पे क्लिक करके चेंज कर दीजिए यहाँ पर, अदरवाइज आप सिंपली यहाँ पर यूज एनी वे पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद वेरीफाई करना होगा, यहाँ पे वेरीफाई करिए और जैसे ही वेरीफाई करेंगे वही सेम पासवर्ड डालेंगे जो आपने पहले सेट किया है, तो आपको यहाँ पे इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा एप्पल आईडी पासवर्ड का, ओके। तो आपको एप्पल आईडी का अपना पासवर्ड यहाँ पर डाल देना है और एप्पल आईडी का पासवर्ड डालने के बाद साइन इन पे क्लिक करना है ऊपर। जैसे ही साइन इन पे क्लिक करेंगे आप तो आपका यहाँ पर जो है स्क्रीन लॉक जो है वो लग जाएगा। यहाँ पे हम आपको अब दिखा देते हैं, जैसे आप खोलेंगे ओके तो आपसे पूछेगा लॉक, जैसे ही आप लॉक डालेंगे पासवर्ड जो भी होगा खुल जाएगा आपका iPhone. अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।